वेल्कम गाइज जेकेलोन जोब चैनल में आवका बहुत बहुत स्वागते सब्सक्राइब कीजे जेकेलोन जोब चैनल को और पाई रोजना मल्टिपल चोईस क्यूशन जो फोईशन हम केमेशे डिसकस कर चुके थे पहले वीडियो में पार्ट वन यह कोन्से गेस प्रातवी के वाइवडिय। में सर्जिंग मातरा में होती हैुँड यह अपने देख लिया था इसका वाइद आटोजे का नाे प्रजींट ठीस higher अगला equation है आपका यह जो equation दीवे है रेक्शन रेक्शन with delta H is equal to delta E यानि कि delta H is equal to delta E वाली अभी किरिया है चार option आपके सामने C plus 2H2O या फिर देख सकते हो आप यहाँ पर पहली equation और second यहाँ पर direction दीवे है third यह सब चारो option देखे आपको बताना है कि यहाँ पर delta H is equal to delta E वाली अभी किरिया कौन सी है रेक्शन कौन सी है important है question 2CO plus O2 या फिर PCL PCL3 plus CO2 CL2 या फिर H2 plus BR2 इसके मिलने से 2HBR तो इसका राइट उसन हो जाएगा पहले आपने टिक लगाना है लगा लिया हो जाएगा H2 plus BR2 HBR बनेगा ठीए यह लाश्ट वाले इसका राइट उसन हो जाएगा D अगला गुशन गाईज पहले आप टिक लगाए को अपने माइंड में ठीए वह पदार्थ जो गेंग के साथ परतिक्रिया करके गल लिनिये तरवे बनाता है काल आता है सबस्टांस फॉर्मड वाई फ्यूज मेंटर विथ प्लक्स इसकाइट प्लक्स केटालिस्ट सलग या और और या इसका इसको बोलते हो वह पदार्थ जो गेंग के साथ परतिक्रिया करके गेंग मेंग वाली नहीं जो गेंग मने कियाते है गेंग का मलब यहां पर आप इंगलिस का सारा ले सकते हो ठीक है कि सबस्टांस पॉर्म वाई फ्यूज मेर्टर विथ प्लक्स इसका मलब ठीक है प्लक्स के साथ रायट आउसन क्या होगा गाईज बिताओ आई होप एक लिक आप नहीं लगा लिया हुआ इसका राइट उसनों जैग आपका इसला गयाने के दातुमल चलो आएगे निमन में से कौन सा अनू एंटी बोर्डिंग अनू कक्संग में अयुग में तिलोटोन रखता है निम्न में कौन सा अनो अन्टी बाुड़िंग अनो करक्शक में आयुबिर इल्लाक्टान रखता है विच ओप दफवविंग मोलीकूल शेज अनफैब इल्लाक्टान इन अन्टी बाुड़िंग मोलीकूलर और्विटल O2-B2-N2-CA2 निम्ल में से कौन सा अनू अन्टी बोर्डिंग अनू कक्सक में युगमी तो लोटों रखता है इसका राइटा उसन देगा और टू बहुत यच्छा क्यूशन है और टू ठीग है किसी भी क्यूशन में कोई भी सिखाई तो समझ में नहीं आ रहा हूँ किसी भी क्यूशन में आपको लग रहा हूँ कि यह कैसे होगा किस प्रकार से होगा कमेंट बोक्स में बताया करो किसी देखो जब तक आप अपना डाउट नहीं बताओगे तो कैसे क्लियर करेंगे हम भी ठीग है और वैसे बहुत एच्चे MC कोजे कोई डाउट आपको होगा नहीं बहुत इसमें क्लियर्टी है किसी दांतो के सलपाइड ऐसक को दांतो ओक्साइड में परिवर्तित किया जाता है सलपाइड और मेटल कनवर्टेड इंटू मेटल ओक्साइड बरजन से बैसे मेरी करण से या पर प्रगलन से या पर निस्तापन से बताओ क्या होगा इसका राइट आप्शन बरजन यान की बस रोस्टिंग किसी दांतो के सलपाइड ऐसको पल पार आप्शन है इसको न से सलपाइड ऑशन को दांतो ओक्साउड में प्रुरुतित किया जा सकता है बाई रोस्टिंग से अगला है क्योंसान सारी विदियां आदरग नहीं गाई जाप गई है किसे दाँ तो सलपाई दाँ तो के निश्करश्म के सारी विदियां लोहे को कैसे परतक किया जाता है तामे को कैसे किया जाता है सारी चीज़ आपको फेन प्लावन विदि बहुत सारी आपके बुक में द बनाने में प्रिक्त होता है पॉलीमर यूज्टू पर्पेर रियोन इज सेलिलोज पॉलीएस्टर नाइलोन इस्टार्ज निमने में से कौन सा भूलक रियोन बनाने में प्रिक्त होता है पॉलीमर यूज्टू पर्पेर रियोन इज इसका राये उसने आपका सेलिलोज पस्टोल आए अगला इसका राये और ऊपका सेलिया करता है अटीन वान बुटेन टुबुटेन अगला इसका इसकार सेलिक्टारती करता है सो इसका राइट आप समझेगा आपका वन ब्यूटीन ठीक नेक्स्ट अगला गुजन है जब टू ब्यूटाइन को एच्टो के साथ पीबी बेसो पॉर की उपस्चिती में अभी करत्त किया जाता है तब बनने वाला उत्पाद होगा वेन टू ब्यूटेन इस मेड़ टू रेक्ट विथ एच्टो इन पर्जेंच ओप पीडी बेसो फॉर दे प्रोड़क्ट फोर्म इस बनने वाला उत्पाद आपको बताना है वन ब्यूटीन टू हाइड्रोक्सी ब्यूटीन ट्रांस टू ब्यूटीन या फिर सिस टू ब्यूटीन देखो टिक पहले आप लगाओगे तो आप काई पायदा होगा आपके मैंड की आपकी मस्तिक्स के एक्सरसाइज होगी जिससे आपका मैंड इस काबिल हो जाएगा कि आप थोड़ा सा लोड लेके किस प्रकाट टिक लगा सकते हो तोड़ो सा अपने माइंड पर लोड डालो गाईस तब यह एक्टिव होगा अधिर्वाइस नहीं इन एक्टिव रहेगा बनना ठीक है और तोड़ी से अब बीट होगे न एक्टिव करने की तो वेसे आप कुछ भी कर सकते हो फिर तो ठीक है कोई सा भी अगला कुशन देखो किसी कुशन में गाईस तोड़ा सा मीं स्प्रिंट हो सकता है क्योंकि टाइपिंग टाइम हो सकता है तो आप कमेंट कर दिया अगरो इसे कोई दिखतोली बाद नहीं है आप निम्न सम्मागी अभी क्रिया के लिए दर नियता की का है कि चुशन तो आपको मिलते रहेंगे गाईस क्योंकि हम रोक ही नहीं सकते चाके भी आपको लोगों का प्यार है लाइक इतने तो कैसे रोख सकते हैं ठीक है इस चैनल पर तुम मिली रहे एक और चैनल ओपन कर गाए जिसका नाम है जीक के अब एमसी क्यूंक चैनल इसका लिंक नीचे देवाई डिस्क्रेशन में जाके देख सकते हैं बहुत अच्छा है यहां पर पर आपको पिजिक्स कमेश्टि बायलोजी के कुछिशन मिलते हैं और उस पर आपको बहुत सारी इंपोर्मेशन मिल जाए कि पिजिक्स कमेश्टि सब कुछ यहां पर दियावाई निम्न सम्मागी बिक्रेश के लिए दर आपको बताना है दर नहीं है कि काई तोड़ा सा दिमाग लगाओ आपको सब पता है बैस तोड़ा सा आपको एक्टी होने की जूरतते है आई होप आपने टिक लगा दिया होगा इसका रायटोप सु हो जाएगा आपका थर्ड वाला ठीग है थर्ड वाला है चुरे पॉर्ट वाला ठीग है लास्ट वाला इसका रायटोप सुन हो जाएगा चलो आगे एपडरी थरि प्लस में अईयोगमित संख्या थनिव ट्रफ फ्र ट्री प्लस टू ऑफ त्री 5 या फिर वन बताओ योगमिति एलश्ष्ट ट्रॉन की संख्या अनपडरि एलोक्ट्रोन की तो गैज वो है आपकी फाइब कार्बनिक योगिकों की सुद्धा के संतुष्टी की जाते purity of organic compound in verify गलनांग द्वारा गनताव द्वारा अनुभार द्वारा जल में विलेता द्वारा सो इसका राइट उसमें आपगा गलनांग द्वारा multiple point next किस अमल को दुरलब अमल माना जाता है in which of flowing acid is considered as weak acid H2SO4, H3PO4, HCl या फिर वेटरी अमल बताओ किस अमल को दुरलब अमल माना जाता है और आपको पता होना चाहिए ये वीक असीड स्ट्रोंग एसिड स्ट्रोंग बैस वीक बैस हो गया ठीक है ये सार चीज़ आपको पता होना चाहिए सो बताओ इसका राइट उसन क्या हो सकता है आपके क्याल से सो इसका राइट उसन जगा H3PO4 स्ट्रोंग एक कोष्ट का के लिए समन्वे संक्या का मान है कोडिनेशन नंबर पॉर सेंपल क्यूबिक क्यूट सेल सिक्स नेक्स्ट विटामिन तो हमने आपको इतना अच्छा पढ़ाया है जीक के M.C.K. चैनल में जिसने देख लिया होगा नहीं इस चैनल पे तो तो फायदे में लिंक दे दिया है वेसे अगर आपने नहीं फॉलो किया है तो इतना अच्छा रासा नहीं नाम हमने आपको बताया था इसके सोर्सेज बताया थे इसकी कमी से क्या होता है सब कुछ हमने बताया था ठीक है G.K.M.S.K. चैनल पर नहीं में से कौन सा विटामिन जल में विले है विच आप दो फ्लोविंग विटामिन इस वार्टर सो लेवल A, B, E, K बताओ सो गाइज कराया थो सुनेगा विटामिन बी अब ट्रिक भी मैंने आपको बताया थे कि जल में विले ओनली दोई विटामिन है B और C बस जल में विले कोने B और C और कैसे आधर रखना है आपको WBC से यानि कि water BC वार्टर में सो लो विले B और C विटामिन B और C और बांकी के सब विटामिन विले ठीक है जिसे डि आ गया ये विले जबकि B और C जल में विले होगे कलियर जिन्दिके पर नहीं बूलोगे WBC याद रखलो आप तो बस और बेड़े बेड़े कम्टिशन एक्जाम में भी क्यूशन आता है यह विटामिन वाला अगला क्यूशन नेमल लिकत में दूरलबा तम सार है विकेस बेस अमंग दा फॉलॉविंग अगला क्यूशन और आपको देखो नोट्स तो हम कहां पर देंगे आपको पेस्बुक निस्टाग्राम पर दे देंगे ठीक है पेस्बुक निस्टाग्राम पर फॉलॉव नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए ताकि आपका और हमारा कॉम्मिनेशन बना रहे किसी प्रकार के बाते हम वहाँ पर कर सकते हैं चाहे आपका नोट्स का हो चाहे आपके पीडेव लिंक का हो चाहे आपके मल्टिबल चोईस कुशन का हो चाहे आपके ओल्ड कुशन पेबर का हो चाहे आपके एक्जाम से लेटेड कोई भी इनपोर्मेसन हो, वहाँ पर हम पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है, पेस्बुक इनिस्टाग्राम, लिंक ने चे दे दिया है, अगर आपने फोलो नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए, राउड के नियम, नियमन से सम्बंदेते हैं, वास् प्रेसर से लेटेड है, राउड का नियम, डिस्क्रेस में दिया होई लिंक,